आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कचुम्बर सैलेड की रेसिपी और इस सैलेड को आप वेज नॉन वेज दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं। सबसे पहले हम इन वेजिटेबल्स को छील लेते हैं। आप इसमें अपनी मनपसंद कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। आप इसमें पत्ता गोभी भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास मूली है तो आप मूली भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और प्याज को हम छीलने के बाद एक बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे आप इसको कट कर सकते हैं। तो इसमें ऐसे कट लगाने के बाद आप इसको ऐसे कट कर लें तो ये बारीक बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में कट हो जाएगा। इसी तरह हम पूरा प्याज कट कर लेंगे। अब इसको हम एक बाउल में डाल देंगे। तो यहाँ बाउल में मैंने थोड़ा सा पानी रखा हुआ है। एक बार हम इसको और अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हम गाजर को छील लेंगे। सब्जियों को आप चाहें तो लंबा लंबा कट कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में भी इसको काट के सर्व कर सकते हैं। और अब हम खीरे भी छील लेंगे। इसका आगे और पीछे वाला हिस्सा हम काट लेंगे और इसका भी हम छिलका निकाल लेंगे। अब खीरे को हम ऐसे बीच से कट कर लेंगे और इसकी हम बारीक बारीक ऐसे कटिंग कर लेंगे और इन स्ट्रिप को हम ऐसे जॉइंट कर लेंगे और इसको हम बारीक बारीक ऐसे काट लेंगे। और इसी तरह हम दोनों खीरों के बारीक बारीक पीसेस कर लेंगे। खीरे को कट करने के बाद अब हम खीरे को एक बाउल में निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से अब हम गाजर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। कटी हुई गाजर को भी हम खीरे में ऐड कर देंगे। और अब हम टमाटर काट लेंगे और टमाटर को यहाँ मैं बिना बीज के यूज़ करूँगी, आप चाहें तो इसके सीड्स भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और टमाटर को भी हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। टमाटर को कट करने के बाद टमाटर भी हम खीरे और गाजर में ऐड कर देंगे। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज। पानी इसका मैंने अच्छे से निकाल लिया है, प्याज हम इसमें डाल देंगे। और अब इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप उसकी जगह सिरका भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं एक नींबू का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको खट्टा कम पसंद है तो आप इसमें आधा नींबू भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और मिर्च को हम बारीक बारीक काट लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पुदीने के पत्ते। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ उसमें आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च आप इसमें एकदम फ्रेश वाली यूज़ कीजिएगा। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस सैलेड की खुशबू अभी से बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि इसमें हमने नींबू और पुदीना ऐड किया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाजमोला। तो यहाँ मैंने अनारदाना हाजमोला का यूज़ किया है और इसका टेस्ट एकदम खट्टा मीठा होता है। और इस वाले सैशे में चार गोलियां इसकी आती हैं। इसको हम हल्का सा क्रश कर लेंगे।
अगर आपके पास हाजमोला नहीं है तो आप इसकी जगह चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको हमने क्रश कर लिया है और क्रश करके हम इसमें इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसको हम करेंगे बहुत अच्छे से मिक्स। तो ये एकदम ज़बरदस्त सा कचूमर सैलेड बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।